वैष्णोवी healthy food में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं palak wali dal बनाऊंगी। palak और दाल दोनों ही हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। अगर कोई भी आप पत्ते वाली सब्जियां यूज कर रहे हैं उसको कई बार पानी से धो लें, कम से कम चार पांच बार, तब उसको यूज करें, क्योंकि पत्तों में धूल मिट्टी जमी रहती है। मैं ऐसे ही कई बार इस palak को धोकर तब यूज कर रही हूँ। और palak में काफ़ी सारे ऐसे पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। palak में iron, calcium, potassium, magnesium, phosphorus और क्लोरीन पाया जाता है। आयरन हमारी बॉडी के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। जिसको आयरन की कमी हो वो दाल और पत्ते वाली सब्जियां खाएं। दाल में काफ़ी मात्रा में protein पाया जाता है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। दाल में भी काफ़ी पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जैसे आयरन, कैल्शियम, protein और फास्फोरस, क्लोरीन, सोडियम, इस तरह के काफ़ी पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। दाल में फैट नहीं होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है दाल खाने से। हमारे शरीर में अगर आयरन की कमी है तो दाल खाने से आयरन की कमी पूरी हो जाती है। काफ़ी मात्रा में इसमें आयरन मिलता है और इसमें protein काफ़ी मात्रा में होता है। वज़न कम करने में मदद मिलती है। दाल खाने से भूख नहीं लगती है जल्दी, काफ़ी देर तक आप फुल रहेंगे, पेट भरा रहता है। अगर एक कटोरी दाल सुबह खा लेंगे तो तो वज़न कम करने में मदद मिलती है। दाल और palak खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। palak में भी आयरन, कैल्शियम होता है और कब्ज दूर होता है। आँखों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है palak, और दाल के साथ मिला के खाएंगे तो आपको डबल फ़ायदा होगा। जो दाल आपको पसंद हो वही दाल palak के साथ मिला लें, बहुत ही healthy dal बनती है। तो चलती हूँ किचन में, आज मैं बढ़िया से दाल बना लेती हूँ।
palak वाली healthy dal बनाने के लिए मैं तीन तरह की दाल ली हूँ। अरहर दाल है, चने की दाल है और ये मूंग की छिलके वाली है। आप चाहें तो बिना छिलके वाली दाल भी ले सकते हैं। जो दाल आपको पसंद हो वो दाल ले लें, चाहे मिक्स दाल ले लें या एक दाल ले लें सिर्फ चना के या अरहर या मूंग की, जो आपको पसंद हो वही दाल ले सकते हैं आप। ये सभी दाल हमारी लगभग दो सौ ग्राम है, दो सौ ग्राम से थोड़ा ज़्यादा ही होगा। एक साथ करके इनको हम पहले तीन चार बार पानी से धोएंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से। दाल को धोकर पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे भिगाकर। अगर दाल को भिगा कर रख दें तब बनाएं तो इसका पौष्टिक तत्व ज़्यादा हाई हो जाता है। अब इस दाल को हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे ताकि फूल जाए। जब तक हमारी दाल फूल के तैयार हो रही थी, इतने में हम एक प्याज, एक टमाटर और एक चम्मच हमने ये अदरक जो ग्रेट कर लिया, दो हरी मिर्च बारीक काट लिए और कुछ लहसुन के कलियां जो हम काट लिए हैं। ये सारे सब्जियां धोकर तब मैं काट ली हूँ। दाल भी हमारी फूल कर तैयार हो चुकी है।
दाल तैयार हो चुकी है, फूल गई है। अब दाल को हमें उबालना है। एक कुकर ले लिए, इसमें मैं दाल को डाल दे रही हूँ। अब इसमें जितना दाल लें उसका तीन गुना पानी डाल दें। इस कप से मेरी एक कप से थोड़ी ज़्यादा दाल थी तो मैं साढ़े तीन कप पानी डाल दे रही हूँ इसमें। वैसे दाल अपने हिसाब से थोड़ी सी गाढ़ी या पतली कर सकते हैं। अभी इसमें मैं हल्दी पाउडर और एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक डाल लें आप। यही दो चीज़ डालकर मैं दाल को पका लूँगी। अब मैं गैस ऑन कर दी हूँ। तीन से चार सीटी आने तक दाल को पका लेंगे। वैसे दाल की क्वालिटी के ऊपर भी है, थोड़ा बहुत एक दो मिनट कम ज़्यादा लग सकता है। उसके बाद इसका प्रेशर ख़त्म होने देंगे, तब कुकर खोल लेंगे। अच्छे तरीके से दाल पक चुकी है। इसमें आप पानी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब तड़का लगाएंगे इसमें palak के साथ। तड़का लगाने के लिए हम दो चम्मच तेल डाल रहे हैं। तेल और कम भी कर सकते हैं। गरम होने देंगे अच्छे तरीके से। आप सरसों का तेल, घी या जो भी कुकिंग ऑयल यूज करते हो उसी से तड़का लगा लें। तेल गरम होने के बाद आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जैसे जीरा का कलर चेंज हो जाए प्याज डाल देंगे और प्याज के साथ में मैं लहसुन भी डाल दे रही हूँ और अदरक भी डाल दूँगी। प्याज को लाइट ब्राउन होने देंगे। प्याज ब्राउन हो चुकी है, इसमें हम टमाटर डालेंगे और हरी मिर्च। थोड़ी देर पकाएंगे। दो पिंच हींग डालेंगे। हींग हमारे डाइजेशन में बहुत फ़ायदेमंद है और टेस्ट भी अच्छा आता है। इसमें थोड़ा सा आधा चम्मच से बहुत थोड़ा नमक डालेंगे, क्योंकि दाल में मैं नमक डाली हूँ। नमक अभी इतना ही डालना है जितना यहाँ भी सब्जी में ज़रूरत है। थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, से कम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, चम्मच गरम मसाला। सबको पका लेंगे एक साथ। उसके बाद हम इसमें palak डाल देंगे। एक कटोरी भर के palak डाली हूँ। मसाले के साथ palak को मिलाएंगे। palak और दाल दोनों हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, आप ज़रूर यूज करें। मसाला जब मिल जाए अच्छे तरीके से तो दो तीन मिनट के लिए palak को ढक देंगे। palak में इतना पानी होता है तो इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है, अपने आप ही palak गल जाएगा। गैस का फ्लेम लो ही रखें।
दो तीन मिनट हो गए, palak को चेक कर लेंगे। इस तरह से आप अगर palak wali dal बनाकर खाएंगे तो आपके खून की कमी दूर होगी। जिनको एनीमिया की प्रॉब्लम होती है उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ऐसी दाल बनाकर खाएंगे palak वाली। और palak अच्छे तरीके से गल चुकी है, मसाला भी पक चुका है। जो दाल बनाकर रखी थी उसे डाल देंगे और साथ में मिला लेंगे। बढ़िया से मिलाएं palak के साथ। बहुत ही healthy dal होती है। दाल सभी को फ़ायदा करता है, ख़ास तौर पर महिलाओं के लिए दाल बहुत अच्छी होती है, उनको दाल खाना चाहिए। अगर आयरन की कमी हो हमारे शरीर में तो दाल से पूरी हो जाती है आयरन की कमी, और palak भी है साथ में। गैस का फ्लेम लो करके दो तीन मिनट के लिए ढक देंगे ताकि सारे मसाले आपस में घुल मिल जाएं, दाल palak टेस्ट अच्छा हो जाएगा। गैस का फ्लेम लो ही रखें। दो तीन मिनट बाद देखते हैं हमारी palak wali dal एकदम हेल्दी तैयार हो गई। अगर ऐसी दाल आप खाएंगे तो काफ़ी देर तक आपको भूख नहीं लगेगी, इसलिए आप इस दाल को ज़रूर सेवन करें। अगर भूख नहीं लगेगी, खाना ज़्यादा नहीं खाएंगे तो हमारा वज़न कम होगा, लेकिन कमज़ोरी नहीं महसूस होगी, क्योंकि दाल ही बहुत हेल्दी है ना। अब गैस ऑफ करके दाल को हम उतार लेंगे। इस तरह के दाल आप खाएंगे आपको काफ़ी देर तक भूख नहीं लगेगी, वज़न कम करने में बहुत मदद मिलती है। इससे कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होता है।
दाल से हमें बहुत सारे पौष्टिक तत्व मिलते हैं, जैसे minerals, antioxidant, copper, zinc, protein का अच्छा स्रोत है दाल।
ऐसी दाल खाने से जल्दी भूख नहीं लगती, पेट भरा रहता है, तो वज़न कम करने में मदद मिलती है। और दाल में कोलेस्ट्रॉल नहीं होता है तो कब्ज़ की समस्या नहीं होती है। बहुत ही healthy dal है। इसे जिनको डायबिटीज़ प्रॉब्लम है और वज़न कम करना चाहते हैं, एनीमिया की प्रॉब्लम है, सभी ले सकते हैं जिनको खून की कमी है। बहुत ही healthy dal है। इस तरह से आप दाल ज़रूर बनाएं, एक बार ट्राई करें।
इस तरीके से आप healthy dal बनाएं और दाल खाने से कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है तो हृदय रोग के खतरा कम रहता है। और अच्छी सेहत के लिए आप दाल रोज़ खाएं, बिल्कुल हेल्दी रहेंगे। तो इस तरीके से दाल बनाएं। अगर इस दाल की वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़।
और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आप सबको मिलते रहें। और हमारा फर्स्ट चैनल है वैष्णोवी इजी लाइफ, उस पर आपको हर तरह की रेसिपी मिलेंगी, जैसे हर तरह की मिठाइयाँ, नमकीन, बहुत सारे अचार के वीडियो आपको मिल जाएंगे। आप चेक करें, यदि आपको अच्छा लगे तो उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा प्लीज़। और मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।